हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल के रेटिक फंडा में मैं खुश्बो और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ITBP Force की तरफ से जो recruitment जारी किया गया है यानि इंडो तिबितन बॉर्डर पुलिस Force की तरफ से recruitment जारी किया गया है पोस्त है आपकी head constable midwifery की पोस्त है और group C की ये vacancy होने वाली है जिसमें only female candidates eligible होंगी इस पोस्त के लिए तो जो भी महिलाएं police force join करने की इच्छुक हैं interested हैं वो इस वीडियो में last तक बने रहेंगी और जो भी भाई लोग हैं उनकी बहने अगर interested हैं और सारी criteria fulfill कर रही हैं तो वो इस form को जरूर fill करवा देंगे बहुत ही अच्छी खासी vacancy है permanent government job है pay skill की बात करें तो यहां पर pay skill भी बहुत ही अच्छा खासा होने वाला है साथ ही साथ आपको बहुत सारी facilities, adherence, allowances वगेरा और accommodation यानि रहने खाने की सारी विवस्था यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी अब हम इस वीडियो में आ अहां पर detail में बात करने वाले हैं तो वीडियो में last तक बने रहेगा और अगर आपने अभी तक हमाया चैनल को subscribe नहीं किया है तो ज़रू से subscribe कर लीजे आगया ऐसी ही job update सबसे पहले पाने के लिए तो आए वीडियो को start करते हैं और इस form की अगर form fill up की starting की बात करें तो यह 9 जून से यह form आपका fill होना start हो चुका है और आज यहां पर 13 जून है और 9 जून से यह form fill होना start हो चुका है last date की बात करें तो 8 जुलाई 2023 इस form की last date होने वाली है तो सभी लोग इस form को ज़रूर fill करेंगे जो भी इसकी essential qualification है अगर आप उसको fulfill कर रहे हैं तो अब यहां पर total number of vacancy की बात करें तो 81 vacancy है जिसमें से general के लिए 34 seat, OBC के लिए 22, SC के लिए 12, ST के लिए 6 और EWS के लिए 7 seat अवेलबल हैं और इस form को आप कहां पर जाकर fill कर सकते हैं तो www.recruitment.itbp.polis.nick.in पर जाकर इनकी official website पर जाकर इस form को आप fill कर पाएंगे pay scale की बात करें तो यहां पर pay matrix level आपका 4 रखा गया है 25,500 से 81,100 रुपए आपका basic pay level रहेगा यानि total आपका 45,000 से 50,000 in hand आपकी salary होने वाली है साथ ही साथ आपको यहां पर डियरेंस allowance, duration, money, special compensatory allowance मिल जाएगा और free accommodation यानि आपको रहने खाने की free सुविधा मिलेगी transport allowances और travel concession भी मिल जाएगा ठीक है और यहां पर आपको promotion की भी यहां पर बात की गई है ठीक है और यहां पर new recruitment defined contributionary pension scheme आपकी pension scheme भी यहां पर बनने वाली है तो बहुत ही अच्छी खासी यहां पर आपको pay salary दी जा रही है यहां पर age limit की बात कर लेते हैं तो age limit यहां पर 18 से 25 साल रखी गई है for general candidates SCST candidates को यहां पर 5 साल की age relaxation मिल जाएगी और OBC candidates को यहां पर 3 साल की age relaxation मिल जाएगी ठीक है और यहां पर अगर बात कर essential qualifications की तो आपका 10th pass होना चाहिए ठीक है recognized board से और साथी साथ क्या है past auxiliary nursing midwifery यानि A&M का आपका pass course होना चाहिए A&M की course आप pass कर लिए हो और साथी साथ registered in nursing council nursing council में आपको central या state government में registered होना चाहिए तो जो nursing course है उससे relate करते हुए जो भी candidates है वो इस form को fill कर पाएंगे ठीक है next यहां पर हम बात कर लेते हैं यह आपकी category जो कि मैंने बता दिया CST को 5 साल का OBC को यहां पर 3 साल का age relaxation मिल जाएगा EX service man की यहां पर दिया गया है तो यह notification आपको telegram group हमारे carrier take funda नाम से telegram group है वहां पर आपको यह full notification मिल जाएगा तो वहां पर join होके इस notification को आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप को क्या qualify करना होगा standard रखा गया है महिलाओं के लिए जो हाइट है 157 सेंटी मीटर होनी चाहिए ठीक है चेस्ट यहां कुछ भी नहीं है candidate filling the categories आपका गहरवालिस, कुमोनीज, गोरखाज इन सब छेत्रों में जो रहने वाले हैं उनके लिए 155 सेंटी मीटर रखा गया है ठीक है और candidates hailing from north eastern state of unnatural प्रदेश मनीपूर, मेगालिया, मिजोरम, नगलेंट इन सभी प्रदेशों के जो candidates हैं उनके लिए 152.5 सेंटी मीटर आपका tribes hailing from north eastern state as above the left wing extremism effect districts के लिए यहाँ पर 147.5 सेंटी मीटर रखा गया है और all candidates to the scheduled tribes other than north eastern state than left wing extremism effect districts के लिए 150 सेंटी मीटर हाइट मांगी गई है अब यहाँ पर यह eyesight है तो यह आप देख लीजेगा किसी भी प्रकार के tattoos से related अगर कुछ है तो यह यहाँ पर दिया गया है और apply करने के लिए मैंने बताया कि ITBP की जो official website है वहाँ पर जापके इस form को आप apply कर पाएंगे application fee की बात करें तो यहाँ पर किसी भी प्रकार का application fee किसी भी candidates से नहीं लिया जा रहा है चाहे वो general candidates हो या EWC या OBC candidates हो किनी भी candidates से यहाँ पर application fee नहीं लिया जा रहा है selection procedure की बात करें तो selection procedure के लिए आपको PET qualify करना होगा PST qualify करना होगा और एक return exam देना होगा अब यहाँ पर PET क्या है physical efficiency test है जिसमें आप से क्या करवाया जाएगा 800 मिटर की दोड़ करवाई जाएगी कितने time में 4 मिनट 45 सिकंड के लिए जिसमें आपको 800 मिटर जो है दोड़ना होगा long jump कराए जाएगा जिसमें आपको 3 chances मिलेंगे 9 feet की long jump होगी high jump 3 feet की होगी जिसमें आपको 3 chances दिये जाएंगे ठीक है अब यहाँ पर next हम बात कर लेते हैं physical standard test PST के लिए तो इसमें height और weight आपको जो है standard किया गया है तो उस height और weight को आप fulfill करेंगे तो ही आप PST को qualify कर पाएंगे अब PET और PST qualify करने के बाद आप से exam written exam लिया जाएगा दो घंटे का exam होगा total number of questions यहाँ पर hundred रहेंगे ठीक है और यह hundred questions आपके objective टाइप रहेंगे और OMR based यह मतलब offline आपका exam conduct करवाया जाएगा अभी यहाँ यह confirm नहीं है कि offline रहेगा या online या OMR based भी हो सकता है या फिर CBT भी exam हो सकता है तो यह चीज़े आपको बाद में official website के थो मालूम पड़ जाएगा अब यहाँ पर exam pattern क्या रखा गया है तो exam pattern में आप से 100 questions कहां से आएंगे general intelligence and reasoning से 10 questions रहेंगे 10 number के यानि एक question आपका एक marks का रहेगा general awareness से 10 questions रहेंगे numerical aptitude से 10 questions इंग्लिस हिंदी comprehension से 10 questions रहेंगे और trade profession related से आप से 10, 60 questions रहेंगे यानि nursing से related आपकी 60 questions रहेंगे दो घंटे का समय रहेगा और यहाँ पर negative marking की बात नहीं की गई है तो हम बानके चलते हैं कि यहाँ negative marking किसी भी प्रकार की नहीं रहेगी ठीक है और यह traits related आपकी किस जो है topics questions रहेंगे तो community health nursing से आपके questions बनेंगे primary health care nursing से questions बनेंगे child health nursing से midwifery से और community health and health center management से आपके questions रहेंगे तो यह आपका trade का syllabus हो गया trade से आपके यहाँ से questions बनने वाले हैं तो सब कुछ बहुत ही clarify करके दिया गया है general के लिए हाँ पर minimum marks कितना लाना होगा रिटेन एक्जाम में 35 marks लाना होगा और SCST OBC के लिए हाँ पर 33 marks minimum लाना होगा written exam qualify करने के लिए ठीक है फिर आपको यहाँ पर verification के लिए document verification के लिए बुलाया जाएगा next यहाँ पर फिर आपको practical examination के लिए बुलाया जाएगा practical examination में आपका वाइवा होगा 40 नंबर का और instrument identification होगा 30 नंबर का और procedures होगे 30 नंबर का यानि total 100 नंबर का यह आपका practical examination होगा जो की qualifying nature का होगा बस इसको आपको qualify करना रहेगा ठीक है फिर merit list आपकी बनेगी इस इन सब के होने के बाद और फिर आपका detailed medical examination करवाया जाएगा और इसके बाद आपको final selection मिल जाएगा ठीक है तो यह रही आज की हमारी update I hope आपको यह update अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को like और channel को subscribe जरूर करें आगे ऐसी ही update पाने के लिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में नई अपडेट के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद